नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका News29India में। मैं हूं आपके साथ कविता पांडे। कॉलेज ट्रांसफर और फीस को लेकर कई महीनों से अपनी परेशानी को लेकर टैगोर कॉलेज के छात्र देवी अहिल्या विश्वविद्यालय के चक्कर काट रहे हैं। आज एक बार फिर छात्रों ने महाविद्यालय की कुलपति रेणु जैन से इस मामले को लेकर गुहार लगाई है। छात्रों ने कहा है कि पिछले एक वर्ष होने के बाद भी अभी तक कॉलेज के ट्रांसफर, टीसी और फीस को लेकर कोई निर्णय नहीं लिया गया है, जिसके चलते टैगोर कॉलेज के नाराज छात्रों ने मांग नहीं मानने पर भूख हड़ताल की भी धमकी दी है। वहीं सब पूरे मामले को लेकर देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की कुलपति रेणु जैन ने बताया कि कमेटी बना दी गई है ताकि केस को देखे और जल्द ही मीटिंग की जाएगी। उन्होंने ट्रांसफर को लेकर कई बार शिकायत भी की गई थी, उनके द्वारा कई बार इसको लेकर जांच भी की गई यूनिवर्सिटी की तरफ से और कई बार गवर्नमेंट की तरफ से शिकायतें भी की गई। कुलपति ने बताया कि कई बार इस पर विश्वविद्यालय द्वारा कार्रवाई की गई, जिसमें यह फैसला हुआ था और महाविद्यालय द्वारा लिख दिया था कि एफिलिएशन खत्म किया जाए और दूसरा फैसला जो छात्र ट्रांसफर चाहते हैं उन्हें ट्रांसफर किया जाए। राज्य सरकार द्वारा आदेश पर फैसला लिया गया, जिस कॉलेज में भी टैगोर कॉलेज के छात्र एडमिशन लेंगे उस कॉलेज में फीस समायोजित करेंगे, जिसकी जिम्मेदारी टैगोर कॉलेज की होगी। देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की कुलपति ने कहा कि उम्मीद है कि बहुत जल्द यह मामला सुलझ जाएगा। वहीं टैगोर कॉलेज के छात्रों ने कहा कि ट्रांसफर को लेकर डीएवीवी को लेकर एक वर्ष से मामला चल रहा था, अभी फिलहाल फीस को लेकर मामला चल रहा है। जिस कॉलेज में हमें ट्रांसफर किया गया था इस कॉलेज में फीस को लेकर मामला था, लिस्ट भी जारी करे, लेकिन जब इसको लेकर कॉलेज गए तो वहां पर कॉलेज के द्वारा फीस मांगी गई। कॉलेज गए थे तो वहां से भगा दिया गया, साथ ही पुलिस बल भी लगा दिया गया। हमारी मांग है कि हमें धमकी देकर वहां से भगा दिया गया। छात्रों का आरोप है कि कहीं ना कहीं इसमें सभी लोग मिले हुए हैं, केवल आश्वासन दिया जाता है। एक महीना पंद्रह दिन का पिछले एक वर्ष से ऐसे ही हालत बने हुए हैं। स्टूडेंट को राजनीतिक में धकेल दिया गया है, कोई भलाई करते नहीं दिख रहा है। अभी तीन दिन का आश्वासन दिया है कि पूरा मामला सुलझाने का आश्वासन दिया था। अगर हमारी मांगे नहीं गई तो हम भूख हड़ताल पर जाने को मजबूर हो जाएंगे। साथ ही छात्रों ने चेतावनी भरे लहजे में कहा कि सभी छात्र मिलकर किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं। Bureau report, news 29 India.
Sir, हम टैगोर कॉलेज के सारे विद्यार्थी हम जब पढ़ रहे थे, अब हमारा ट्रांसफ़र का डीएवीवी ने आ, ये मामला चल रहा है, एक साल हो गया करीब करीब। तो सर हमें अभी फीस का मैटर है, हम आ, ली, उन्होंने लिस्ट भी जारी करी कि, लेकिन हम जब कॉलेज गए, जिस कॉलेज में ट्रांसफ़र के लिए, जिस कॉलेज में हमें ट्रांसफ़र भेजा था उस कॉलेज में गए तो उन्होंने फ़ीस के लिए बोला। तो फ़ीस का मैटर पहले तो डीएवीवी ने बोला कि हम लोग ही करवाएंगे, पहले आप लोग जाएं आपस में संयोग वो कर लें, आपस में बात कर लें। लेकिन जब हम लोग टैगोर कॉलेज गए तो वहाँ से हमें भगा दिया गया और वहाँ पर पुलिस भी काफ़ी तैनात थी और हमें धमकी देकर भगा दिया गया। हम यहाँ पर आए कि हमारा फीस डीएवीवी के द्वारा सॉल्व किया जाए, ये जो सॉल्यूशन है, और हम लोगों को इसमें ना बीच में डाला जाए, क्योंकि ये जो भी फीस का मैटर है टीसी वहाँ पर डायरेक्टली ट्रांसफ़र करें जिस कॉलेज में हमारा ट्रांसफ़र हो रहा है।
एक साल से लगातार।
एक उनके लिए हमने कमेटी बना दी थी उनके केस को देखने के लिए, तो उस कमेटी की मीटिंग अभी जल्दी करवा रहे हैं।
मैम किस मुद्दे को लेकर पहुँचे थे?
उन्होंने पहले एप्लीकेशन दी थी ट्रांसफ़र करने के लिए, क्योंकि वो कॉलेज की उन्होंने पहले बहुत शिकायत की थी, उसके बाद दो तीन बार जांच भी हो गई, एक बार यूनिवर्सिटी की तरफ से भी हुई और गवर्नमेंट की तरफ से भी हुई। तो उसके बाद ये फैसला हुआ था कि उनको हम लोगों ने लिख दिया था कि उनकी जो एफिलिएशन है उसे ख़त्म किया जाए, और जो दूसरा जो फैसला लिया था वो ये था कि उनके जो बच्चे ट्रांसफ़र चाहते हैं वो ट्रांसफ़र करवाया जाए। तो जब गवर्नमेंट ने ऑर्डर्स आ गए तो उसके अनुसार हम लोगों ने फैसला लिया और एक अधिसूचना में हमने ये भी निकाल दिया था कि जो जहाँ बच्चे एडमिशन लेंगे और ये कॉलेज के साथ ये लोग फ़ीस को समायोजित करेंगे, ये जिम्मेदारी टैगोर कॉलेज की होगी।
मैम छात्रों का कहना है तीन दिन में आपने जो आश्वस्त किया है यदि मामला शॉर्ट आउट नहीं हुआ तो भूख हड़ताल तक करने की बात कह रहे हैं इसको लेकर क्या कहेंगे?
नहीं, हमें उम्मीद है कि मामला मतलब सुलझ जाएगा तब तक।
तो आप देखते रहिए News29India, एक देश सारे प्रदेश।